नमस्कार, मैं खुशी आपका स्वागत करती हूँ छत्तीसगढ़ के लोकप्रिय news channel K S N twenty four news पल पल की खबर में। आइए नजर डालते हैं आज की खास खबर पर।
प्रदेश की महिला व बाल विकास मंत्री अनिला भेंडिया के हाथों बालोद जिले में समाज कल्याण विभाग द्वारा जिला अस्पताल परिसर में आयोजित मेगा शिविर में सैकड़ों हितग्राही लाभान्वित हुए। मंत्री अनिला भेंडिया के साथ विधायक संगीता सिन्हा भी मौजूद रही। शिविर में मंत्री ने सामर्थ्य विकास योजना के तहत 14 दिव्यांगजनों को सामान्य ट्राईसाइकिल, दो दिव्यांगजनों को बैटरी चलित ट्राईसाइकिल और 19 दिव्यांगजनों को व्हीलचेयर प्रदान कर लाभान्वित किया। मंत्री श्रीमती भेंडिया ने मिशन गूंज योजना के अंतर्गत दो दिव्यांगजनों को स्मार्टफोन, तीन दिव्यांगजनों को टैबलेट प्रदान कर लाभान्वित किया। उन्होंने सामर्थ्य विकास योजना के अंतर्गत ही तीन दिव्यांगजनों को एडीएल किट एवं सेल फोन, दस दिव्यांगजनों को एमआर किट प्रदान कर लाभान्वित भी किया। मंत्री ने राज्य सरकार की विभिन्न योजनाओं के तहत हितग्राहियों को चेक प्रदान कर लाभान्वित किया। शिविर में वृद्धाश्रम के वृद्धजनों को शॉल, श्रीफल, सैनिटाइजर और मास्क प्रदान कर उन्हें सम्मानित किया गया। इस मौके पर मंत्री ने बालोद जिला को पाँच डीप फ्रीजर भी प्रदान किया। महिला व बाल विकास मंत्री ने आयोजित स्वास्थ्य शिविर का अवलोकन कर नशा मुक्ति रथ को झंडी दिखाकर रवाना किया। इस मौके पर मंत्री अनिला भेंडिया ने राज्य सरकार के विभिन्न जन कल्याणकारी योजनाओं की जानकारी देते हुए कहा कि योजनाओं का लाभ लेने के लिए हितग्राहियों को प्रेरित किया जाएगा।
ओर से हम लोगों ने मेगा स्वास्थ्य शिविर का आयोजन किया गया है। इसमें हमारे रायपुर से पाँच विशेषज्ञों के द्वारा डॉक्टर कालरा, जो सुनील कालरा है, कटे फटे उनके सर्जन, वो अपने टीम के साथ आँख का, हड्डी का, मेडिसिन में ऐसे डॉक्टरों की टीम के साथ यहाँ उपस्थित हुए हैं और मरीज़ भी हमारे ग्रामीण क्षेत्र से आए हैं जिनका निःशुल्क इलाज हो रहा है और ऑपरेशन भी करने के लिए उन लोगों को सलाह, उनके परिवार से सलाह लेके, जैसे अब बहुत गरीब लोग हैं तो हम लोगों से भी जो ज़िला के हम लोग जनप्रतिनिधि उनसे भी सहयोग लेके सब का उनका ऑपरेशन भी करेंगे, उनको सुधार भी लाने का पूरा ज़िम्मेदारी डॉक्टर कालरा ने लिया है और हम सब उनको धन्यवाद भी दे रहे हैं। इसी अवसर पर मैं स्वर्गीय मेरे पति भेड़िया जी के याद में, स्मृति में मैं स्वास्थ्य विभाग को पाँच डीप फ्रीज़र भी प्रदान की हूँ, जिससे हमारे यहाँ कोई बहुत से ऐसे लोग रहते हैं जो तत्काल उनका दाह संस्कार नहीं कर पाते हैं, उनको रखने के लिए जगह नहीं होती है। तो ऐसे समय में इनकी बहुत आवश्यकता होती है और कोरोना काल में हम सबने देखा है इनकी कमी लोगों को महसूस होने लगा तो अब तो स्वास्थ्य विभाग को इससे अच्छा और हम लोग क्या दे सकते हैं, ऐसा करके उनकी स्मृति में मैं स्वास्थ्य विभाग को ये उनके उसमें की हूँ। और लोग यहाँ स्वास्थ्य शिविर में भी लाभ ले रहे हैं। और मैं हमारे क्षेत्र की जनताओं से भी मैं आह्वान करना चाहती हूँ पूरे ज़िला से कि इस तरह का कुछ ऐसे हमको समस्याएँ हो रही है तो हम सब जनप्रतिनिधि भी रहते हैं और आदरणीय हमारे मुख्यमंत्री जी भी पूरे जनता के लिए एकदम निःशुल्क स्वास्थ्य सेवा का भी ऐलान कर दिए हैं और जहाँ बड़े अस्पतालों में राशि की भी आवश्यकता पड़ती है तो मुख्यमंत्री जी अनुदान कोष से हम लोग राशि भी दिला के उनको सही इलाज देते हैं। इस तरह का आज का शिविर का उद्देश्य वही था कि यहाँ तो ऑपरेशन नहीं हो सकेगा, पर मरीज चिन्हांकित करने के बाद हम सब उनका सकुशल इलाज रायपुर में कराएंगे। तो ये हमारे ज़िला के लिए भी बहुत बड़ी उपलब्धि है और हमारे स्वास्थ्य विभाग भी इसमें पूरे सहयोग दे रहे हैं। बालोद जिला के जिला प्रशासन का भी पूरा सहयोग है। इन सब के सहयोग से हमारा ये शिविर सफल होगा।
Bureau report, K S N twenty four news.